Hello friends, Tech Tridib पर आप सबका स्वागत है। सो, इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूँ ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर best five five G phone के बारे में। एंड ये सभी phone अभी ऑनलाइन मार्केट में अवेलेबल है। तो वीडियो स्टार्ट होने के पहले आप अगर चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना। तो आपका बजट अगर ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर है एंड इस प्राइस रेंज के अंदर आप एक अच्छा 5G allrounder smartphone ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि फ़ोन्स के बारे में रिसर्च करके मैं यहाँ पर टॉप फाइव 5G phones को लेकर आया हूँ जो कि ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर है। और ये सभी डिवाइसेस के साथ big display, powerful gaming processor, one twenty eight G B storage, maximum eight G B of RAM, one twenty hertz refresh rate, ये सब भी देखने को मिलेगा। सो फ्रेंड्स, आइए सभी फ़ोन्स के बारे में अब जान लेते हैं। तो ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर यहाँ पर जो पहला 5G allrounder phone है यह है Realme X seven five G। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस है nineteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. तो इसका मैं अगर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो ये device 5G network and six point four inch का AMOLED डिस्प्ले के साथ आता है। ये जो डिस्प्ले है ये काफ़ी प्रीमियम एंड एच डी क्वालिटी का डिस्प्ले है। इसी के साथ ये one twenty hertz refresh rate भी देता है एंड डिवाइस का फ्रंट पे गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। इसी के साथ ये पार्ट बाई है MediaTek Dimensity eight hundred U five G processor के साथ। ये प्रोसेसर मीडियाटेक का सेवन नैनोमीटर का एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर है एंड इस प्राइस रेंज के अंदर यहाँ पर eight G B RAM and one twenty eight G B storage देखने को मिलता है। तो मैं अगर इसका ओएस की बात करूँ तो यहाँ पर Android ten and Realme U I दिया गया है और four thousand and three hundred M H का बैटरी देखने को मिलता है सिक्सटी फाइव वाट फास्ट चार्जिंग के साथ। सो इस phone का जो कैमरा है यहाँ पर क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है sixty four M P plus eight M P plus two M P and two M P and इसके सेल्फी में थर्टी टू एम पी का कैमरा दिया गया है। इसके साथ ये device Bluetooth version five point one, U S B type C two point zero ये सब सपोर्ट करता है। तो इस प्राइस रेंज के अंदर ये एक perfect allrounder 5G smartphone है। सो ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर यहाँ पर जो नेक्स्ट 5G phone है ये है Realme Narzo thirty Pro 5G। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस है eighteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. तो ये device 5G network and six point five inch का बिग आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले के साथ आता है। सो यहाँ पर AMOLED डिस्प्ले नहीं दिया गया है और ये डिस्प्ले भी वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। इसी के साथ phone के फ्रंट पे गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है एंड इसका डिजाइन आप देख सकते हो, प्रीमियम डिजाइन दिया गया है। सो ये phone भी पार्ट बाई है MediaTek Dimensity eight hundred U five G processor के साथ, जो कि एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर भी है। इसी के साथ eight G B RAM and one twenty eight G B का स्टोरेज देखने को मिलता है। तो इसका जो मेन कैमरा है यहाँ पर forty eight M P plus eight M P plus two M P का कैमरा देखने को मिलता है एंड फ्रंट पे सिक्सटीन एम पी का कैमरा दिया गया है। एंड जो बैटरी है यहाँ पर फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिलता है थर्टी वाट फास्ट चार्जिंग के साथ। सो मैं अगर ओएस की बात करूँ तो ये device Android ten and Realme U I के साथ आता है। इसी के साथ ये Bluetooth version five point one, U S B type C two point zero, three point five M M audio jack ये सब भी सपोर्ट करता है। सो यहाँ पर जो नेक्स्ट phone है ये है I Q Z three five G. इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस है nineteen thousand nine hundred ninety rupees and आप अगर और वन थाउज़ेंड ऐड करते हो तो इसका जो एट जी बी वेरियंट है वो बाई कर सकते हो। सो, इसका मैं अगर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो ये device five G network and six point eight five inch का बिग I P S L C D display के साथ आता है। इसी के साथ one twenty hertz display refresh rate है एंड ये एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है। तो ये डिवाइस पार्ट बाई है Snapdragon seven sixty eight five G processor के साथ, जो कि एक क्वालकॉम का सेवन नैनोमीटर का पावरफुल प्रोसेसर है। एंड इस phone पे आप बहुत ही अच्छा गेम प्ले कर सकते हो, कोई गेमिंग दिक्कत नहीं आने वाला है। And one twenty eight G B storage and six G B RAM दिया गया है लिक्विड कूलिंग सिस्टम के साथ। सो ये सिस्टम phone को हीट होने से रोकता है। तो इस phone का मैं अगर कैमरे की बात करूँ तो यहाँ पर ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है sixty four M P plus eight M P plus two M P and इसके फ्रंट पे सिक्सटीन एम पी का कैमरा दिया गया है। एंड इसका जो ओएस है यहाँ पर Android eleven and Funtouch eleven point one OS देखने को मिलता है। और इसका जो बैटरी है यहाँ पर four thousand and four hundred M H battery दिया गया है फिफ्टी फाइव वाट फास्ट चार्जिंग के साथ। इसी के साथ ये device Bluetooth version five point one U S B type C port and three point five M M audio jack ये सब भी सपोर्ट करता है। सो ट्वेंटी थाउज़ेंड के अंदर यहाँ पर जो नेक्स्ट 5G phone है ये है Redmi Note ten T five G। इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस है eighteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. So ये device five G network and six point five inch का बिग I P S L C D display के साथ आता है एंड ये डिस्प्ले 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। इसी के साथ phone के फ्रंट पे गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। और ये डिवाइस पार्ट बाई है MediaTek Dimensity seven hundred five G processor के साथ एंड ये प्रोसेसर भी मीडियाटेक का सेवन नैनोमीटर का एक पावरफुल प्रोसेसर है। इसी के साथ six G B RAM and one twenty eight G B storage देखने को मिलता है। तो इसका जो ओएस है यहाँ पर Android eleven and M I U I twelve दिया गया है। सो इसका मैं अगर कैमरे की बात करूँ तो ये phone ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आता है forty eight M P plus two M P and two M P and front पे आपको एट एम पी का कैमरा देखने को मिलता है। एंड कैमरे का जो क्वालिटी है ये भी डिसेंट दिया गया है। इसी के साथ ये device five thousand M H battery and eighteen watt fast charging के साथ आता है। और ये Bluetooth version five point one U S B type C two point zero three point five M M audio jack ये सब भी सपोर्ट करता है। तो आप अगर ट्वेंटी थाउज़ेंड के अंदर रेडमी का five G allrounder smartphone ढूंढ रहे हो तो इससे आप बाय कर सकते हो। सो यहाँ पर जो नेक्स्ट 5G phone है ये है Samsung Galaxy A twenty two five G. इसका भी ऑनलाइन मार्केट में प्राइस है nineteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. तो इसका मैं अगर स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो ये device five G network and six point six inch का इन्फिनिटी भी डिस्प्ले के साथ आता है और ये डिस्प्ले 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। इसी के साथ फ्रंट पे ग्लास प्रोटेक्शन भी दिया गया है एंड ये डिवाइस पार्ट बाई है MediaTek Dimensity seven hundred five G processor के साथ। सो इस phone पे भी आपको अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। इसी के साथ six G B RAM and one twenty eight G B storage देखने को मिलता है। तो इसका मैं अगर ओएस की बात करूँ तो यहाँ पर Android eleven and one U I three point one दिया गया है।
एंड ये phone ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ आता है 48 eight M P plus five M P and two M P and front पे 8 एम पी का कैमरा दिया है। तो इस phone के साथ भी आपको सैमसंग का डिसेंट कैमरा क्वालिटी मिलेगा। और जो बैटरी है यहाँ पर 5000 थाउज़ेंड का बैटरी दिया गया है 15 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ। इसी के साथ ये Bluetooth version 5.0, USB type C 2.0, 3.5 mm audio jack ये सब भी सपोर्ट करता है। सो फ्रेंड्स, ये सभी phone अपने प्राइस के हिसाब से यूनिक फीचर्स एंड डिज़ाइन के साथ आता है। और ट्वेंटी थाउज़ेंड के अंदर ये फाइव 5g phones में से कौन सा phone आपका अच्छा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। एंड ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना एंड इस वीडियो को एक लाइक कर देना।